नमस्कार दोस्तों, जेके सक्सेस पॉइंट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो डियर फ्रेंड्स, आज हम DFCCIL जो dedicated freight corridor corporation of India limited जो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंतर्गत आता है, तो इसमें जो नई वैकेंसीज आई है उनके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ये जो नई भर्ती आई है ये कुल 1000 से भी अधिक पदों के लिए इसमें भर्ती है वो निकाली गई थी है। वो ITI, diploma, बीटेक होल्डर्स हैं और अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप सभी के लिए नौकरी पाने का एक बहुत ही सुनहरा मौका है वो इसमें आया है। बहुत अच्छी वैकेंसीज हैं वो इसमें आई हैं, बहुत अधिक पदों के लिए इसमें वैकेंसीज हैं वो इस बार निकाली गई है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी भर्ती के बारे में चर्चा करने वाले हैं कि इसमें क्या-क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, एज लिमिट क्या रहने वाली है, आपका जो एग्जाम सेंटर है वो क्या रहने वाला है, एग्जामिनेशन फीस है, फॉर्म फीस है वो कब से लेकर कब तक है और कितनी फीस इसमें लगने वाले है। तो सभी बातों के आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, तो आप वीडियो में बने रहें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, dedicated freight corridor corporation of India limited. इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है जिसमें एडवर्टाइजमेंट नंबर भी इसका दिया गया है जीरो फोर दो हज़ार इक्कीस। तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आज इसमें इसको रीड करने वाले हैं। तो इसमें आप जब नीचे आएंगे तो इसमें बताया गया है कि इसमें जो इसके फॉर्म स्टार्ट होने की डेट है वो इन्होंने बताई है चौबीस चार दो हज़ार इक्कीस, मतलब आज ही की डेट में इसके फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी जो लास्ट डेट है वो 23 मई 2021 तक इसकी लास्ट डेट है वो इन्होंने बताई है। लास्ट डेट कितनी है, 23 मई 2021 है। और इसका जो एग्ज़ाम है वो उन्होंने बताया है कि जो सीबीटी होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, वो जून 2021 में प्रस्तावित है। ये थोड़ा एक दो महीने आगे पीछे हो सकता है, बल्कि इन्होंने बताया है कि जून 2021 में होने के चांसेस हैं। आगे हम इसमें इसकी कैटेगरीज वाइज जो वैकेंसीज हैं उनको डिस्कस करने वाले हैं कि कौन-कौन सी पोस्ट के लिए कितनी कितनी इसमें वैकेंसीज आई हैं। तो सबसे पहले जो पोस्ट आई है इसमें वो आई है जूनियर मैनेजर के लिए। किसके लिए ये पोस्ट है इसमें? जूनियर मैनेजर के लिए। इसमें जो पे स्केल बताया है वो आपके लिए बताया है इसमें पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार रुपये, मतलब आपको जो वेतन है वो पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार रुपये तक आपको वेतन है वो इसमें मिलने वाला है। जूनियर मैनेजर सिविल की इसमें पोस्ट है, इसमें टोटल इकतीस वैकेंसीज हैं वो इन्होंने बताई है। इकतीस पोस्ट के लिए भर्ती है ये निकल कर आई है। और इसमें आप देख सकते हैं इसमें कैटेगरीज वाइज भी इन्होंने बताई है कि किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज हैं। अलग-अलग देख सकते हैं, यूआर के लिए चौदह है, एससी की चार, एसटी की दो, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए आठ वैकेंसीज हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए टोटल तीन वैकेंसीज इन्होंने बताई है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपके पास बीटेक है वो होना चाहिए, वो भी सिक्सटी परसेंट पासिंग मार्क्स के साथ, मतलब बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में, और वो भी आपके पास मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स है वो आपके होने चाहिए।
नेक्स्ट पोस्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट पोस्ट है इसमें जूनियर मैनेजर की ये पोस्ट है, इसमें भी है ये junior manager operations and BD के लिए वैकेंसीज है। इसमें टोटल 77 वैकेंसीज है वो इन्होंने बताई है। अलग अलग कैटेगरीज वाइज भी इसमें वैकेंसीज बताई है। इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो वो आप देख सकते हैं टू इयर्स का आपके पास एमबीए या पीजीडीबीजी या फिर पीजीडीएम में मार्केटिंग बिजनेस या फिर बिजनेस ऑपरेशंस में आपके पास सिक्सटी परसेंट मिनिमम सिक्सटी परसेंट के पास आउट के आपका पास सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए। अगली पोस्ट के लिए बात करें तो अगली पोस्ट है वो इसमें है जूनियर मैनेजर मैकेनिकल के लिए, इसमें भर्ती है वो निकल कर आई है। इसमें टोटल है वो तीन वैकेंसीज हैं और इसमें जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इन्होंने बताई है वो आप देख सकते हैं, बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए आपके पास मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, mechatronic engineering, industrial engineering, production engineering, automobile engineering, इसी प्रकार इंस्ट्रूमेंटेशन और कंट्रोल इंजीनियरिंग में आपके पास मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स हैं वो इसमें बैचलर्स डिग्री और इंजीनियरिंग में आपके होने चाहिए। और इसमें जो मेडिकल स्टैंडर्ड भी इन्होंने सबके लिए अलग अलग बताया है। इस पोस्ट का जो मेडिकल स्टैंडर्ड है वो आपका ए थ्री होना चाहिए। नेक्स्ट हम पोस्ट की बात करें तो नेक्स्ट पोस्ट है वो इसमें एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है वो इन्होंने बताई है। एग्जीक्यूटिव की जो पोस्ट है इसमें आपको इसमें देख सकते हैं पे स्केल है वो आपको तीस हज़ार से लेकर एक लाख बीस हज़ार तक आपको मिलने वाले हैं। इसमें जो पहली पोस्ट है वो एग्जीक्यूटिव में सिविल के लिए पोस्ट है वो इन्होंने बताई है। इसमें टोटल है वो तिहत्तर वैकेंसीज है। और इसमें जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो इन्होंने बताई है कि आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए तीन साल का सिविल इंजीनियरिंग में, सिविल इंजीनियरिंग में ट्रांसपोर्टेशन, सिविल इंजीनियरिंग, कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी, तो इसमें दिया गया है उन सभी के अंदर आपको डिप्लोमा होना चाहिए मिनिमम तीन साल का और वो भी मिनिमम साठ प्रतिशत मार्क्स है वो आपके होने चाहिए उस डिप्लोमा के अंदर। और इसमें जो मेडिकल स्टैंडर्ड बताया है वो ए थ्री टाइप का आपका मेडिकल स्टैंडर्ड आप होने चाहिए। नेक्स्ट इसमें पोस्ट की बात करें तो नेक्स्ट है इसमें एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल के लिए कौन सी हो जाएगी अगली पोस्ट है वो है एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल की इसमें पोस्ट है और इसमें टोटल वैकेंसीज है वो टोटल बयालीस वैकेंसीज इसमें बताई गई है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें देख सकते हैं डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास थ्री इयर्स का electrical, electronics, power supply, instrumentation and control, industrial electronics, इन सभी में आपके पास मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स के साथ आपका पास डिप्लोमा होना चाहिए मिनिमम थ्री इयर्स का। अगली पोस्ट के लिए बात करें जाए तो अगली पोस्ट है इसमें एग्जीक्यूटिव में सिग्नल और जो टेलीकम्युनिकेशन की जो पोस्ट है वो इन्होंने बताई है। टोटल सत्तासी पोस्ट है वो इन्होंने बताई है। और इसमें जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो आपके पास डिप्लोमा आना चाहिए थ्री इयर्स का। जो जो कैटेगरीज दी गई हैं कौन कौन सी ट्रेड में आपके पास डिप्लोमा है वो होना चाहिए और इसमें भी मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स है वो आपके होने अनिवार्य हैं।
नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो नेक्स्ट पोस्ट है इसमें एग्जीक्यूटिव ऑपरेशंस एंड बीडी। तो इसमें टोटल जो वैकेंसीज हैं वो टोटल दो सौ सैंतीस वैकेंसीज वह है वो इन्होंने बताई है। आप देख सकते हैं टोटल दो सौ सैंतीस वैकेंसीज इसमें बताइए, अच्छी खासी वैकेंसीज है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए साठ परसेंट मार्क्स के साथ, मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स अगर आपकी ग्रेजुएशन में है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं एग्जीक्यूटिव में ऑपरेशंस एंड बीडी वाले फॉर्म को। और जो मेडिकल स्टैंडर्ड है वो आपका ए टू टाइप का होना चाहिए। अगली पोस्ट है वो इसमें एग्जीक्यूटिव में मैकेनिकल की पोस्ट है वो इन्होंने बताई है। इसमें टोटल तीन पोस्ट है और इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए थ्री इयर्स का, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग में आपके पास मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स के साथ आपके पास थ्री इयर्स का डिप्लोमा है वो इसमें होना अनिवार्य है। मेडिकल स्टैंड है वो वो आपका ए थ्री टाइप का होना चाहिए। अगली पोस्ट है वो आप देख सकते हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव की, इसमें पोस्ट है वो बताई गई है। जूनियर एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है, इसमें पे स्केल है वो आपका पच्चीस हज़ार से लेकर अड़सठ हज़ार रुपये तक आपको इसमें मिलने वाले हैं। जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल की पोस्ट है, इसमें टोटल 135 वैकेंसीज के लिए इसमें भर्ती है बताई गई है। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास इसमें दसवीं पास आउट होने चाहिए आप साठ परसेंट मार्क्स के साथ, मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स आपके दसवीं में होने चाहिए। और साथ में आपके पास टू इयर्स का जो ड्यूरेशन कोर्स का आपका पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर अप्रेंटिस का सर्टिफिकेट है वो आपके पास होना चाहिए, उसमें भी आपको मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स है वो होने चाहिए। आईटीआई है वो आपको इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिशियन, वायरमैन, इलेक्ट्रॉनिक्स आदि ट्रेड में होना अनिवार्य है। नेक्स्ट पोस्ट है इसमें आप देख सकते हैं junior executive signal and telecommunication. तो इसमें टोटल एक सौ सैंतालीस पद हैं और इसमें जो क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें matriculation with not less than sixty percent, मतलब आपके पास दसवीं है वो साठ परसेंट से नीचे मार्क्स की नहीं होनी चाहिए और साथ में टू इयर्स का आपके पास या तो अप्रेंटिस होना चाहिए या फिर आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए। आईटीआई भी इसमें ट्रेड दी गई है, electronics communication information, TV and radio, electronics instrumentation, digital electronics, data networking, और इन सभी में भी आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स है वो होने अनिवार्य आए हैं। मतलब दसवीं में और आईटीआई में दोनों में आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स हैं वो होने जरूरी हैं। अगली पोस्ट की बात करें तो अगली पोस्ट है वो इसमें है junior executive operations and BD. तो इसमें टोटल 225 पदों के लिए भर्ती है ये आई है। और इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपके पास दसवीं होनी चाहिए साठ परसेंट मार्क्स के साथ और साथ में आईटीआई होनी चाहिए साठ परसेंट मार्क्स के साथ। और साथ में जो कोई ग्रेजुएट अगर स्टूडेंट है वो भी इस भर्ती के लिए आवेदन है वो कर सकता है।
नेक्स्ट इसमें पोस्ट है उसकी बात करें तो वो है इसमें junior executive mechanical. Junior executive mechanical की इसमें चौदह वैकेंसीज है वो बताई है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें मैट्रिकुलेशन मतलब आपके पास दसवीं होनी चाहिए मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स के साथ, और आपके पास आईटीआई होनी चाहिए साठ परसेंट मार्क्स के साथ। कौन कौन सी ट्रेड से? Fitter, electrician, motor mechanical, electronics, instrumentation से आपके पास मिनिमम साठ परसेंट मार्क्स के साथ आपकी आईटीआई है वो भी होनी चाहिए। मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो वो बी वन टाइप का मेडिकल स्टैंडर्ड आपका होना चाहिए। आगे हम इसकी जो एज लिमिट है उसके बारे में बात करते हैं तो एज लिमिट है वो इन्होंने बताई है कि आपके पास जो जूनियर मैनेजर की जो वैकेंसीज है उसमें 18 से 27 आपकी एज लिमिट है वो होनी चाहिए। एज है वो आपकी एक एक दो हज़ार इक्कीस तक की काउंट होगी। और जो एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है उसके लिए 18 से 30 है वो एज आपकी होनी चाहिए। और जो जूनियर एग्जीक्यूटिव है उसमें 18 से 30 है वो आपकी एज है वो होनी चाहिए। अलग अलग कैटेगरीज के लिए अलग अलग जो एज लिमिट में जो रिलैक्सेशन या फिर छूट दी गई है वो अलग अलग आप देख सकते हैं कि एस सी एस टी को पाँच साल की छूट दी गई है, O B C non creamy layer student है उनको थ्री इयर्स की, और जो P W B D candidate है उनको दस साल की इसमें छूट है वो दी गई है। आगे हम इसके जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो देखने वाले हैं कि इसमें सिलेक्शन प्रोसेस है वो किस प्रकार रहने वाला है। तो सिलेक्शन प्रोसेस है वो हर पोस्ट के लिए इन्होंने अलग अलग बताया है कि जूनियर मैनेजर में जो सिविल की पोस्ट है उसमें आपका एक सीबीटी होगा। सीबीटी तो लगभग सभी जो पोस्ट है उसमें एक सीबीटी है वो होने वाला है। और जो एग्जीक्यूटिव है ऑपरेशंस एंड बीडी वाली जो पोस्ट है उसमें आपका एक सीबीएटी भी होने वाला है, मतलब कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट है वो भी होने वाला है। और सभी पोस्ट में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और इंटरव्यू है वो सिर्फ तीन पोस्ट है ऊपर की उन्हीं में होने वाला है। जूनियर मैनेजर में सिविल ऑपरेशंस एंड बीडी और जो मैकेनिकल की पोस्ट है उनके लिए सिर्फ आपका इंटरव्यू होने वाला है, बाकी कोई भी पोस्ट में इंटरव्यू नहीं होने वाला है। और मेडिकल है वो आपका भी सभी पोस्ट का होने वाला है। आगे इसमें देखते हैं कि एग्जामिनेशन है वो किस प्रकार की होगी। तो एग्जाम है वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है वो आपका होने वाला है। Computer based test online mode में आपका एग्जाम होने वाला है। इसमें दो या तीन सेशन में एग्जाम होने वाला है और दो घंटे का ये आपका पेपर है ये होगा। इसमें टोटल 120 क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। तो आप इसमें देख सकते हैं कि एग्जाम का जो प्रारूप है वो किस प्रकार से रहने वाला है कि इसमें the question paper of the computer based test will be objective type having 120 questions, मतलब आपके 120 क्वेश्चंस रहने वाले हैं। इसमें सिलेबस है वो इसमें बताया गया है कि किस पोस्ट के लिए क्या-क्या रहने वाला है। और जो पेपर है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपका रहने वाला है। और इसमें नेगेटिव मार्किंग है वो एक बटे चार है वो आपकी रहने वाली है।
आगे हम इसकी जो एग्जाम फीस है, एग्जामिनेशन फीस है उसके बारे में देखते हैं। तो एग्जामिनेशन फीस है वो इन्होंने अलग पोस्ट के लिए अलग अलग बताई है। तो इसमें सबसे पहले जो जूनियर मैनेजर की जो पोस्ट है उसमें U R O B C non creamy layer और जो ई डब्ल्यू एस स्टूडेंट है उनके लिए हज़ार रुपये जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो इन्होंने बताई है। और जो एग्जीक्यूटिव में you R O B C और जो ई डब्ल्यू एस स्टूडेंट है उनके लिए नौ सौ रुपये फीस बताई है। वहीं जूनियर एग्जीक्यूटिव की जो पोस्ट है U R O B C non creamy layer और जो ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है उनके लिए इन्होंने सात सौ रुपये जो एग्जामिनेशन फीस बताई है। और जो S C S T candidate हैं और जो पी डब्ल्यू बी डी और जो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं उनके लिए कोई एग्जामिनेशन फ़ीस है वो इसमें लगने वाली नहीं है। आगे हम इसके जो एग्जामिनेशन सिटीज़ है उनके बारे में बात करें तो एग्जामिनेशन सिटी है वो इन्होंने पहले से बताई है कि किस किस जगह पर आपका एग्जाम है वो होने वाला है। तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है वो आपका पटना, अहमदाबाद, गुवाहाटी, वाराणसी, भुवनेश्वर, चेन्नई, दिल्ली, एनसीआर, जयपुर, लखनऊ, मुंबई, कोलकाता, बेंगलुरु, हैदराबाद, नागपुर, भोपाल, विशाखापट्टनम, रांची, रायपुर, पुणे, तिरुवनंतपुरम, चंडीगढ़, मोहाली आदि जगह पर आपका एग्जाम का सेंटर है वो रहने वाला है। तो आप ये देख सकते हैं किस किस जगह पर आपका एग्जाम का सेंटर है वो इसमें रहने वाला है। तो डियर फ्रेंड्स, ये थी जो नई भर्ती है ये उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करें। अगर नेक्स्ट वीडियो में हम इसके जो एग्जाम का जो सिलेबस है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि इसमें सिलेबस है वो किस प्रकार का रहने वाला है। धन्यवाद।